गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज हम इतिहास का इलेवेंथ क्लास का चैप्टर पढ़ेंगे। और इसमें हम फ़र्स्ट यूनिट अर्ली सोसाइटीज़ यानी कि प्रारंभिक समाज पढ़ेंगे। इस यूनिट में दो चैप्टर हैं। पहला चैप्टर है from the beginning of time यानी समय की शुरुआत से। दूसरा चैप्टर है राइटिंग एंड सिटी लाइफ लेखन कला और शहरी जीवन। तो सबसे पहले हम समय की शुरुआत चैप्टर पढ़ेंगे, यानी कि from the beginning of time. लेकिन चैप्टर पढ़ने से पहले हम उसका इंट्रोडक्शन जानेंगे और इस चैप्टर में ये बताया गया है कि अर्ली मैन या अर्ली सोसाइटी कैसी थी, इसके बारे में जो है बताया गया है। अब इस चैप्टर में हम किस किस चीज़ को फोकस करेंगे? ये चैप्टर जो है छः लाख वर्ष पूर्व से एक ईस्वी पूर्व तक का इस चैप्टर में कवर होगा कि इस दौरान मनुष्य कैसा था और उसने धीरे धीरे किस तरह से विकास किया। तो प्रारंभिक समाज का, या हम कहेंगे जिसे हम करते हैं अर्ली मैन, उसका जीवन कैसा था। तो एक क्वेश्चन ये भी उठता है कि इतने लाख साल पहले की जानकारी हमें कैसे मिलती है। तो आर्कियोलॉजिस्ट जो हैं वो इन जानकारियों को हमें देते हैं और उनको वो कैसे प्राप्त होती हैं, जो उनको प्रारंभिक समाज के या जो प्रारंभिक मानव था उसकी जो हड्डियाँ, पत्थर के और औजार और कुछ अवशेष मिले हैं, उनके आधार पे वो जो है ये जानकारियाँ हमें देते हैं। तो चैप्टर में हमें जिन चीज़ों पे फोकस करना है वो हम इस इंट्रोडक्शन में देखेंगे कि हमें क्या-क्या चीज़ें पढ़नी हैं। तो जैसे जो अर्ली मैन था वो किस तरह के घरों में रहता था, पेड़ पौधों से कैसे खाना इकट्ठा करता था, जानवरों का शिकार वो किस तरीके से करता था, अपनी जो विचार हैं उसके जो भाव हैं उनको वो कैसे व्यक्त करता था, फायर और जो लैंग्वेज है उसको उसने जो है कब प्रारंभ किया। तो ये चीज़ें जो हैं बहुत इम्पोर्टेंट है जिनके बारे में जानेंगे। तो आर्कियोलॉजिस्ट ये बताते हैं कि जो अर्ली मैन था वो शारीरिक मानसिक रूप से विकसित नहीं था। धीरे धीरे उसके विकास की प्रक्रिया शुरू हुई और वो विकसित होता गया और आज के वर्तमान मनुष्य और समाज की स्थिति में वो जो है पहुँच गया। तो प्रारंभ में आदमी जो था वो नोमेडिक जीवन बिताता था, यानी कि खानाबदोश जीवन बिताता था। लेकिन लगभग दस हज़ार साल पहले उसने जो है एक स्थायी जीवन जीना सीख लिया। और ये जीवन जीना उसने कैसे सीखा, उसके जीवन में ऐसा क्या परिवर्तन आया जो वो जो है घुमंतु से स्थायी हो गया। तो जैसे उसने प्रारंभ में जो है पौधों को उगते हुए देखा, उसने ये भी ध्यान दिया कि कौन सा पौधा किस मौसम में उगता है, कहाँ पे कौन सा पौधा उग सकता है। जब उसने ये चीज़ें सीख ली तो उसने कृषि का काम जो है, एग्रीकल्चर का काम उसने शुरू किया। और इतिहासकारों को बहुत सारे जो है पुरातत्वविद हैं, उनको गेहूँ, जौ, मटर, दाल, कपास, ज्वार, बाजरा ऐसी बहुत सारी चीज़ों के और दूसरी चीज़ों के अवशेष मिले हैं जो आदमी ने अपने विकास की प्रक्रिया में उपयोग में लाई। तो अर्ली मैन जब उसने खेती करनी सीख ली तो फिर फसल को बचाने के लिए उसको जो है एक जगह पे घर बना के रहना पड़ा। फसल हो जाने के बाद फिर उसको इकट्ठा करने की उसको जो है समझ आने लगी कि फसल को कैसे इकट्ठा करना है, तो उसके लिए उसने जो है मिट्टी के बर्तनों का उपयोग करना प्रारंभ किया। अब उसको जो है खेती के लिए कुछ जानवरों की ज़रूरत महसूस हुई तो उसने कुछ जानवरों को पालतू बना लिया, जैसे भेड़, बकरी, सुअर, गधा और कुछ दूसरे जो डोमेस्टिक एनिमल होते हैं उनको, और उसके बाद जो है उनका उपयोग उसने खेती में किया। साथ ही वो जो जानवर थे उनका उपयोग वो, जैसे मान लीजिए भेड़ है, उसके ऊपर फर होता है तो उसका उपयोग वो जो है कपड़े के लिए करने लगा। और इस तरह से जो है उसने जो है अपने जीवन में जो छोटे छोटे परिवर्तन किए वो उसके जीवन का टर्निंग पॉइंट हुए और वो जो है धीरे धीरे विकास करता गया। बाद में उसने जो है खाना बनाने के लिए, घर के काम के लिए मिट्टी के बर्तनों का इस्तेमाल किया। शुरू में उसको धातु की जानकारी नहीं थी तो उसने क्या किया, जो पत्थर होते थे उनकी घिसाई करके, उनके ऊपर पॉलिश करके जो है उनको अपने उपयोग के लिए बना लिया और उनका इस्तेमाल वो खेती के लिए और दूसरे उपकरण के रूप में करता था। जैसे अभी जो है बहुत सारे गाँव में ओखली और मूसल होते हैं, एक गड्ढा होता है ओखली ज़मीन में बना देते हैं या पत्थर का बना लेते हैं और एक लकड़ी का, मोटी लकड़ी का जो है मूसल होता है, उससे जो है अनाज को कूटते हैं। तो ऐसे भी अवशेष मिले हैं कि उसने ओखली और मूसल का उपयोग भी किया, पत्थर की उसने कुल्हाड़ी बनाई, फावड़ा बनाया, जिनको वो खेती के लिए और खुदाई के लिए, ज़मीन की खुदाई के लिए इस्तेमाल करता था।
धीरे धीरे जब उसको धातु का ज्ञान होने लगा तो उसने कॉपर और टीन इसका इस्तेमाल करना सीख लिया और इसके बाद जो है वो औजार के रूप में धातु का इस्तेमाल करने लगा। फिर जब उसे और जानकारी हुई तो उसने औजार बनाने बनाने के साथ उसने जो है गहनों के रूप में धातुओं का उपयोग करना सीखा और जैसे सीपी है, समुद्र से मिलती है और दूसरे बहुत कीमती जो स्टोन है वो इन चीज़ों का इस्तेमाल वो सीख गया। और जब इनका इस्तेमाल सीखा तो ये हर जगह नहीं मिलती थी तो इनको प्राप्त करने के लिए वो जो है कई स्थानों पर जाता था। तो ऐसे करके व्यापार या ट्रेड की शुरुआत हुई और यातायात के साधन भी जब वो दूर जाएगा तो उसको जो है यातायात के साधनों की ज़रूरत थी तो उसने कुछ ऐसे जानवरों का इस्तेमाल किया और धीरे धीरे पहिए का भी आविष्कार हो गया और ऐसे करके उसके जीवन में जो है परिवर्तन आते गए। तो ये देखने में बहुत छोटे परिवर्तन हैं क्योंकि अभी हम बहुत विकास कर चुके हैं, लेकिन अर्ली मानव के लिए ये के समय में ये परिवर्तन बहुत इम्पोर्टेंट थे और इतिहासकार इनको जो है क्रांति की संज्ञा भी देते हैं।